किसान भाइयों नमस्कार, Malwa Farm में आपका स्वागत है। आज की वीडियो हम बना रहे हैं सदाम भाई के पास Hussain Dairy Farm पे। आज कुछ गायें तो इनके पास सेल के लिए अवेलेबल है और कुछ गायें इन्होंने यहाँ से सेल करी है। क्या रेट की गायें सेल करी है, कितने दूध की गायें सेल करी है, उसके बारे में ये वीडियो रहेगा। इस फार्म से अगर आप गायें खरीदना चाहते हो तो पंजाब में इनका फार्म है, यहाँ पर आकर गायें खरीद सकते हो या घर बैठे ऑनलाइन गायें मंगवा सकते हो। पूरे भारत में इनकी गायें जाती रहती है, चाहे तो वो जम्मू कश्मीर हो, चाहे गुजरात, महाराष्ट्र, केरला, तमिलनाडु, पूरे भारत में ये पंजाब से गायें सप्लाई करते हैं। काफ़ी अच्छी गायें होती है और अच्छी गायें वाजिब रेट पे सेल करते हैं, जेन्युइन काम करते हैं। तो आज हम आपको इनकी गायें दिखाने के लिए इनके फार्म पे आए हुए हैं। सदाम भाई से बात करते हैं, वो आपको गायें दिखाएंगे, गाय के रेट के बारे में बताएंगे।
नमस्कार भाई, क्या हाल है?
नमस्कार जी, बहुत बढ़िया सर।
आज कितनी गाय सेल की हैं?
आज आठ गायें जा रही है सर महाराष्ट्र कोल्हापुर में।
एवरेज दूध क्या रहेगा गाय का?
एवरेज दूध रहेगा सर पंद्रह से लेके बीस लीटर तक, तेरह, चौदह, पंद्रह और बीस लास्ट।
एवरेज रेट?
रेट रहेगा सर तीस हज़ार से लेके बीस, साठ, पैंसठ हज़ार तक,
ठीक।
क्योंकि ये भी सेल करने वाले हैं सर। मैं अकेली अकेली का रेट तो आपको मैं बता नहीं सकता, क्योंकि इनको भी आगे जाकर सर सेल करनी है, इसलिए अकेली अकेली का रेट नहीं बताया जाएगा। एक खाली आपको एवरेज बता दी गई है भी इतना रेट एवरेज बताया जाएगा। जो भाई लेने आए हैं सर उनको उधर जाकर सेल करनी है, इसलिए हम रेट नहीं बता सकते गाय का, क्योंकि किसान भाई देखो वो भी बच्चों की खातर आए हैं अपने, तो उ-, उस वजह से हम रेट नहीं कर सकते। और, और मैं यही किसान भाइयों को बताना चाहता हूँ सर, रेगुलर वीडियो आ रही है हमारी, हर वीडियो में किसान होते हैं हमारे साथ सर, कस्टमर, ये अभी कस्टमर आए हुए हैं महाराष्ट्र से, कोल्हापुर से, इनसे भी आपकी बात करवाएंगे। क्योंकि सर मैं रेट इसलिए नहीं इनको बता पा रहा क्योंकि इनको जाकर आगे सेल करनी है गाय, नहीं तो आपको पता हर वीडियो में जो मेरे पास तीन चार कस्टमर ऐसे आ चुके हैं सर, आप भी मेरी वीडियो देखते हो, तीन चार कस्टमर ऐसे आए हैं जिनका मैं आपको रेट नहीं बता पाया। क्यों नहीं बता सा-, पाया सर ये? क्योंकि इनको सेल कर, यही चीज़ आप नॉलेज रखिए सर, क्योंकि मेरा रेट जेन्युइन है ना सर, इसीलिए मेरे पास ख-, जिसको अगर सेल करना है ना वो भी मेरे पास ही पहुंच रहा है। अगर मेरा रेट हाई होगा, देखो किसानों को, जो नए किसान हैं उनको तो हर कोई दिला देता है, क्योंकि उनको नॉलेज कम होती है, खाली वो वीडियो देख के एक किसान भाई पास में आ जाते हैं, भाई साहब हमें गाय चाहिए, क्योंकि उनको बिल्कुल सर नॉलेज नहीं होती, खाली उन्होंने हमारे यूट्यूबर से देखकर गाय देखी होती है भी ये इतने रेट की है, ये इतने रेट की है, भैया ये इतने दूध है, क्योंकि वो हमारे विश्वास से आ रहे हैं। हम अगर इसका बोल देंगे ये बीस लीटर देगी तो मान जाएंगे भी हाँ सद्दाम भाई ने बोल दिया ये बीस लीटर देगी। उस बंदे के पास जाओ जिसके पास रेगुलर कस्टमर है और ईमानदारी से कमेंट अच्छे आ रहे हैं, कमेंट बढ़िया आ रहे हैं उसको, और बकायदा ये देखा करो भी मेरे पास सर तीन चार कस्टमर ऐसे आ चुके हैं जो अगर जाके सेल कर रहे हैं गाय, वो सेल क्यों आ रहे हैं सर? क्योंकि मेरा रेट जेन्युइन है। मैं सभी को वैसा माल ही देता हूँ सर, जिसको घर के लिए लेके जानी है, मैं उनको वैसी गाय देता सर, उनको भी वैसा ही रेट लगाता हूँ, जिनको भाई को जाकर अगर सेल करनी है सर, उनको भी मैं वैसी गाय देता हूँ, क्योंकि मेरे रेट में डिफरेंस नहीं होता सर, इसलिए कस्टमर मेरे पास दोनों तरह का आ रहा है सर।
तो इस गाय के बारे में बता दीजिए।
ये फ़र्स्ट टाइमर है सर, मुँह से चार दांत है।
और दूध क्या रहेगा गाय का?
दूध दे देगी जी पंद्रह लीटर आराम से, चौदह पंद्रह लीटर आराम से ठंडा दूध दे देगी सर। क्वालिटी आप देख सकते हो face quality, udder quality, beauty quality आपके बिल्कुल सामने है। बोबा देखिए कितना शानदार है सर। ये जर्सी और शाहीवाल में मिक्सड है सर। अडर देखिए, अगर अदर फार्म पे होगी ना सर, तो इसके अडर को बोलकर बोलेंगे भी ये 20 किलो दूध देगी सर। नहीं सर, ये 15-16 किलो आराम से दूध देगी, इससे ज्यादा नहीं देगी। क्योंकि मैं यही बताना चाहता हूं भी अडर पे देख के आप गाय को देखा ना करो भी अडर इतना है तो ये 20 किलो दूध देगी, ये 22 किलो दूध देगी। ये दूध देगी सर, क्योंकि क्रॉस गाय है, ये इतना अडर है तो इसका ये 15-16 किलो ही दूध देगी, ज्यादा नहीं देगी। फेस क्वालिटी आपके बिल्कुल सामने, अडर क्वालिटी, लेंथ वगैरह, बॉडी स्ट्रक्चर, हाइट क्वालिटी बिल्कुल आपके सामने है सर। मुझे बोलने की जरूरत नहीं, गाय आपको बताएगी सर। और रेट मैं आपको बता नहीं सकता क्योंकि कस्टमर को आगे जाकर सेल करनी है, उनसे भी आपकी बात करवाऊंगा। और जिस भाई को ये गाय लेनी होगी कोल्हापुर में, महाराष्ट्र में कोल्हापुर में जिस भी भाई को गाय लेनी है तो कॉन्टैक्ट कर सकते हैं इनके साथ, वो वहां से गाय ले सकते हैं। मेरे से ही बात कर लेना। अगर किसी भाई को रेट भी पूछना है भी ये गाय कितने की गई है, तो मैं उसका रेट भी आपको बता दूंगा भी ये इतने रेट में गई है सर, क्योंकि मैं ऑनलाइन नहीं बता सकता रेट सर, क्योंकि इनको जाकर आगे सेल करनी है, तो इनका काम बंद होगा तो सर हमारा पहले हो जाएगा। इनका रेट किसी भाई को भी पूछना है तो मेरे पास आकर रेट पूछ सकता है सर।
तो इस गाय के बारे में बता दीजिए।
ये भी फर्स्ट टाइमर है सर, मुंह से दो दांत है, अडर क्वालिटी चमक दमक देखिए कितनी शानदार है बछड़ी। अभी कच्ची कच्ची है सर, पंद्रह से बीस दिन ले जाएगी अभी ब्याने में, बीस से बाईस किलो दूध आराम से दे देगी। ज्यादा तो मैं बोलता हूँ ये पच्चीस दे देगी, छब्बीस दे देगी, बीस बाईस किलो दूध आराम से ठंडा दे देगी। बॉडी स्ट्रक्चर देख सकते हो, अडर क्वालिटी आप देख सकते हो सर गाय की। फेस क्वालिटी बोबा शानदार देखिए कितना, फेस क्वालिटी देखिए कितनी शानदार है सर गाय की। बॉडी स्ट्रक्चर देखिए कितना बढ़िया है, अडर क्वालिटी, क्योंकि हर रोज वीडियो आ रही है सर, एक ये नहीं भी रेट बताकर ही पता चलेगा भी गाय कितने रुपए की है। हर रोज हमारी वीडियो आ रही है और अदर फार्म भी की आ रही है, तो आप उससे देखो, उससे पता चलेगा आपको भी क्या रेट में ये गाय बिकी होगी। क्वालिटी बिल्कुल आपके सामने है सर। फेस क्वालिटी देखिए सर, चमक दमक देखिए कितनी शानदार है। अडर क्वालिटी देखिए, अभी कच्ची कच्ची है सर, ये बल बुल पूरे निकल जाएंगे सर। अडर क्वालिटी बिल्कुल साफ है, साफ सुथरी गाय है सभी सर। कच्ची कच्ची गाय ली है हमने, एक गाय जनी हुई है इसमें, कच्ची कच्ची गाय ली है सर हमने।
तो इस गाय के बारे में बता दीजिए।
ये भी फर्स्ट टाइमर है सर।
दांतों से।
दांत में चार दांत हो रही है सर, दो दांत ही है, चार दांत हो रही है, अभी चार का एक उठा लिया इसने, तो चार दांत हो रही है सर।
कितने दिन बाकी हैं?
अभी इसके पंद्रह सोलह दिन बाकी हैं सर, दूध दे देगी ये फ़र्स्ट टाइम में बीस किलो। हाइट क्वालिटी लेंथ वगैरह देख सकते हो, अभी चार चार दांत हो रही है सर, हाइट और भी लंबाई करेगी सर ये।
चला दो गाय को।
ये चार दांत में तो इसकी हाइट देख लीजिए, दो दो दांत है तो इनकी भी हाइट अभी और होगी sir. Udder quality face quality बिल्कुल आपके सामने है सर। अभी पंद्रह दिन ये भी बच्चा नहीं देगी, हाइट देखिए कितनी बढ़िया है गाय की, लंबाई लेंथ वगैरह, पैरों का फोक्स सभी चीजें चेक करने वाली होती है सर। अडर क्वालिटी देख लीजिए, अडर देखिए कितना शानदार है। अभी पंद्रह दिन ये जानेगी, बहुत बढ़िया अडर बना के बच्चा देगी सर। मेरे कहने की जरूरत नहीं है, जो भी गाय मैं बेचता हूँ ना सर तो जेन्युइन रेट होते हैं, जेन्युइन ही गाय होती है, जो जितना दूध बोलूंगा ना सर उतना ही दूध देगी। देखो ये पंद्रह दिन की कच्ची है, अभी अडर ऐसा बना रही है, अभी ये <coughs> मैं बोल दूं पच्चीस किलो दूध दे देगी तो किसान भाई मान लेंगे। इसी धोखाधड़ी से मुझे बचाना है सर। मैं यही चाहता हूं भी उतना दूध बोल दो, लीटर दो लीटर कम बोल दो तो किसान जाकर वहां खुश होंगे सर। वो खुद बोलेंगे भी हाँ सद्दाम भाई आपने गाय भेजी थी, दो लीटर ज्यादा दे रही है। कभी भी मेरे कमेंट चेक कर लेना सर, कभी नेगेटिव कमेंट नहीं आता। जितने भी मुझे कमेंट आते हैं दस पंद्रह बीस पच्चीस जो भी कमेंट आते हैं मुझे बिल्कुल जेन्युइन कमेंट आते हैं, सही कमेंट आते हैं सर। कभी भी मेरा नेगेटिव कमेंट नहीं आता। कमेंट क्यों नहीं नेगेटिव आता? क्योंकि काम सही कर रहे हैं, जेन्युइन कर रहे हैं सर। इतने टाइम से टिके हुए हैं, किस लिए टिके हुए हैं सर? क्योंकि काम अच्छा कर रहे हैं, काम अच्छा कर रहे हैं, किसान अच्छा प्यार दे रहे हैं सर। इस वजह से हम इस काम धंधे में टिके हुए हैं। बहुत बंदे ऐसे हैं जो इस काम से हट चुके हैं, जिन्होंने पैसा ही देखा। हमने क्या देखा सर? भी ईमानदारी, ईमानदारी से चलेंगे। देखो सर ये बनाया, इसी धंधे में मैंने बनाया, ये मेरा फार्म बना है तो इस धंधे में बना, मेरे बाप दादा से हम काम कर रहे हैं तो बनाया तो मेहनत से ही बना सर। क्यों बना है? क्योंकि कस्टमर है सर, कस्टमर के प्यार से ये फार्म बना है। ठीक है सर, जो भी गाय दिखाऊंगा, जो क्वालिटी बताऊंगा, उसी क्वालिटी की रेंज में कोई भी भाई मेरे से पूछना चाहता है इसका रेट अलग से मुझे फोन कर ले, मैं सीधा किसान भाइयों को भी नंबर दे दूंगा और उनसे बात भी करवा दूंगा और रेट भी बता दूंगा भी भैया ये गाय इतने रेट में गई है, मैं वही बताऊंगा सर।
तो इस गाय के बारे में बता दीजिए।
ये सेकंड में बच्चा देगी सर, छह दांत है सर।
दांतों में और कितने दिन बाकी हैं?
अभी इसके पंद्रह से सोलह दिन इसके भी बाकी पड़े हैं सर।
क्या दूध रहेगा गाय का?
दूध रहेगा जी अट्ठारह से बीस किलो। अभी कच्ची कच्ची है सर। बॉडी स्ट्रक्चर आप देख सकते हो गाय का, अडर क्वालिटी बिल्कुल आपके सामने है सर। ये थोड़ी बॉडी स्ट्रक्चर में थोड़ी लो है सर। अडर क्वालिटी देखिए कितनी शानदार है। इसका ही पच्चीस छब्बीस बोल दूंगा, मान लेंगे किसान भाई, लेकिन अट्ठारह से बीस किलो दूध आराम से देगी सर। बोबा देखिए कितना शानदार है गाय का। अदर नस देखिए दूध वाली कितनी बढ़िया है सर। हाइट लेंथ बेल जो मेन नॉर्मल गाय है सर, ज्यादा हाइट भी नहीं है और ज्यादा छोटी भी नहीं है, बिल्कुल छोटी गोटी की गाय है सर। क्वालिटी आपके बिल्कुल सामने है, बॉडी स्ट्रक्चर आप देख सकते हो गायों का, फेस क्वालिटी अडर क्वालिटी आपके सामने है सर। आंचल देखिए कितना प्यारा लगा हुआ है जी। अभी कच्ची कच्ची है, बहुत बनेगी सर। क्वालिटी आपके बिल्कुल सामने है, अभी कच्ची कच्ची है, बहुत बनकर बच्चा देगी सर। बीस किलो आराम से दूध दे देगी, अठारह से बीस किलो।
तो इस गाय के बारे में बता दीजिए।
ये सर फ़र्स्ट टाइमर है, अभी दंत बछड़ी है, खीरी बछड़ी है, और एक मंथ इसका बाकी पड़ा है सर, और ये दो दांत बछड़ी है, एक मंथ ही इसका बाकी पड़ा है। ये दो गाय हमने कच्ची ली है सर, एक मंथ, एक एक मंथ की, ये वैसे रेट में मिल गई, ये उधर मान के चलो लेनी होगी किसान भाई को तो ये उस हिसाब से मिली है सर। दोनों गाय आपको चलाकर दिखाते, इसका भी एक मंथ बाकी पड़ा है सर, उसका भी एक मंथ बाकी पड़ा है। गाय ये दूध दे देगी सत्रह अठारह किलो, सत्रह अठारह किलो दूध दे देगी फ़र्स्ट टाइमर में, पंद्रह से प्लस रहेगी बछड़ी।
क्या दूध की गाय रहेगी?
क्वालिटी आप देख सकते हो, बेल लंबाई जो चीज़ मेन देखने वाली है, अडर क्वालिटी फिक्स, पैरों का फोक्स देखिए सर, जो चीज़ देखने वाली है मेन आप देख सकते हो अडर क्वालिटी इसकी, फेस क्वालिटी बिल्कुल आपके सामने है सर। मुझे ज़्यादा बोलने की जरूरत नहीं है सर। आंचल देखिए अभी बहुत फिक्स अडर करके बच्चा देगी ये, क्वालिटी बिल्कुल आपके सामने है सर। ये अभी एक मंथ ले जाएगी सर, पच्चीस दिन तो आराम से ले जाएगी वो, एक एक मंथ डेढ़ एक से एक मंथ दस दिन ऊपर ले जाए सर, ऐसे लेगी, एक मंथ तो आराम से वो ले जाएगी। ये इसने ताज़ा अभी ताज़ा जनी है सर, ये दोपहर में बारह बजे जनी है, तो कुछ दूध बच्चे को पिला दिया, इसका कुछ अभी बाकी है, इसका कुछ दूध निकाल के हमने, क्योंकि गाड़ी लोड करनी है सर, छः बज चुके हैं, अभी गाड़ी लोड करने का टाइम है, तो गाड़ी लोड करें, इसलिए थोड़ा दूध निकाल भी दिया सर इसका। एक ये गाय है, ये भी इसके साथ जा रही है, बच्चे के बगैर ये चल नहीं रही, भाग रही है, क्योंकि इसलिए इसको चलाकर नहीं दिखा रहे सर, क्योंकि बच्चे का ज़्यादा कर रही है ये, बच्चे के बगैर नहीं चल रही। ये देख सकते हो आप अडर क्वालिटी, लेंथ वगैरह, बॉडी स्ट्रक्चर आप बिल्कुल सामने।
क्या दूध रहेगा गाय?
दूध रहेगी ये पंद्रह सोलह किलो, ज़्यादा नहीं देगी सर, ये मिक्स गाय हैं दोनों, शाही वाला और जर्सी में मिक्स हैं, पंद्रह सोलह किलो, पंद्रह सोलह किलो दूध देंगी ये। किसी भाई को ऑनलाइन ऑर्डर करना है, ऑफलाइन ऑर्डर करना है, तो मेरे पास कभी भी आप फ़ोन लगाओ, कभी भी मेरे पास आओ, मेरा गोटा देखो आकर, फार्म देखो मेरा आकर भी कैसा काम है सद्दाम भाई का, एक बार आओ, माल बशक भले मेरे से मत लो, पर एक बार देख के जाओ, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करो, शेयर करो सर। अगर मेरा काम अच्छा है तो अच्छे अच्छे कमेंट करो सर, अगर मैं किसी जगह मेरे में कमी है तो मुझे बताओ सर, मैं उसको सुधारने की कोशिश करूँगा।
तो ये कस्टमर हैं जो सदाम भाई के पास आए हैं, इनसे बातचीत करते हैं। नमस्कार भाई,
नमस्कार।
क्या हाल है?
ठीक है।
अपना नाम बता दीजिए
जी मेरा नाम है विक्रम मनोहर कटकर।
और प्रॉपर एड्रेस बता दीजिए।
प्रॉपर हम एड्रेस महाराष्ट्र से है। महाराष्ट्र में कोल्हापुर जिला गांव है हमारा। वहाँ से एक बीस पच्चीस किलोमीटर दूरी पर हुपरी गांव में हम रहते हैं।
कितनी गाय खरीदी हैं सदाम भाई के पास से?
जी इनके पास से हमने लग लगभग आठ गाय खरीदी की है।
ठीक है, रेट कैसा लगा इनका?
रेट तो अच्छा है।
गाय कैसी मिल गई? जैसा सोच के आए थे वैसी गाय मिल गई?
अरे गाय सोच के आए थे उससे भी अच्छे है। अभी गाय तो आपके सामने है सब।
ठीक है, रहन सहन की क्या व्यवस्था थी इनके पास?
अभी रहन सहन का पूछोगे तो फिर से दोबारा आना है इनके पास, दोबारा आएंगे। आने का मन भी किया है। रहन सहन भी अच्छा है, खाने की दिक्कत नहीं, पीने की दिक्कत नहीं, यहाँ रहने की हर सुविधा है।
कब आए थे इनके पास?
इनके पास देखो हम दो तीन दिन से आए हैं।
ठीक है, दो दिन से रख रखाव बढ़िया किया आपका?
ओ अच्छे से भाई बनकर रखे हैं हमको।
जो सौदा जो सौदा किया आपके सामने करते थे?
सामने सामने करते थे।
कोई धोखाधड़ी वाला काम तो नहीं?
कोई धोखाधड़ी वाला काम नहीं है, कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं हमको हुई है।
देखो सर, जैसे कस्टमर गाय लेता है ना तो बहुत होते भी परली साइड में होकर उनको बताते हैं, भैया आप यहाँ रुको, हम सौदा करते हैं। इनसे आप पूछ सकते हो। वो जो मालिक था, गाय वाला था, वो भी हमारे पास बैठा होता था, ये भी हमारे पास थे, हम भी। तीनों वहीं पैसे लगाते, भैया तेरी गाय इतने में चलती है, देता है तो दे दे, नहीं तेरी गाय तेरे पास, हमारा काम हम हम और देख लेंगे। ये काम किया, अगर इनसे पूछ भी सकते हो, क्यों भाई विक्रम भाई
सही बोल रहे हैं।
सही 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 बोल रहे हैं।
बताइए आप।
ठीक है, तो जो और कस्टमर आना चाहते हैं महाराष्ट्र से, उन्हें आप क्या मैसेज देना चाहोगे?
जो भी महाराष्ट्र से आने वाले कस्टमर है, हमारे जो भाई लोग हैं महाराष्ट्र के जो रहते हैं, उनसे मैं खाली एक ही सलाह देना चाहता हूँ, जो भी आए वो सद्दाम भाई के पास आए और मेरे ज़िम्मेदारी पर आए, मैं बोलता हूँ। क्योंकि मेरे को जितना यहाँ पर अच्छा लगा है, ठीक लगा है, जिन्होंने इतने इतना मुझको घुमाया है, जितनी गाय दिखाई है, उसमें से खाली हमें पसंद आई है तभी इन्होंने उस पर मोल लगाया है।
कोई रहने खाने रहने बहने का कोई खर्चा तो नहीं लिया आपसे?
नहीं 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 जी, कुछ रहने का खर्चा नहीं किया, कुछ दिया नहीं है, सब अपने पास से ही डालते थे।
ठीक है भाई, तो आप अपनी भाषा में कोई मैसेज देना चाहो अपने भाइयों को महाराष्ट्र से?
मैं तो अपने भाइयों को ये मैसेज देना चाहता हूँ। नमस्कार, मी महाराष्ट्रामध्ये राहतो आहे. माझं नाव विक्रम मनोहर काटकर, राहणार जिल्हा कोल्हापूर, रा तालुका हातकणंगले, राहणार हुपरी. हुपरीमध्ये मी छत्रपती शिवाजी चौक इथे राहतो आहे सध्या आता. त्यामुळे काही अडचण नाही आहे. आपण इथं कधी पण येऊ शकताय. सदामबाईपाशी कधीही महाराष्ट्रातले सर्वजण येऊ शकतात, काही काही अडचण नाही. काय वाटलं तर तुम्ही माझ्याशी कॉन्टॅक्ट करू शकता. तुम्हाला माझा नंबर सेंड करतो किंवा तुम्हाला माझा नंबर भेटेल सदामबाईच्याकडून डायरेक्ट की कोल्हापूरच्या माणसांचा, तुमच्या माणसांचा नंबर द्या, त्यातून तुम्हाला माझ्याशी कॉन्टॅक्ट करायला सोपं जाईल. त्यामुळं काही तुम्ही सदामबाईपाशी कधी पण या. महाराष्ट्रातल्या सगळ्यांना मी सांगेन की आवर्जून सांगेन की सद्दामभाईपाशीच तुम्ही गाय खरेदी करा. जय हिंद, जय महाराष्ट्र.
हाँ जी किसान भाइयों, मैं यही कहना चाहता हूँ भी अभी आपकी कस्टमर से बात करवाइए, वो हमारे से खुश हैं, उनको काम अच्छा लगा, उनकी गायें अच्छी मिली ना सर, इसीलिए हमारे को इतना प्यार दे रहे हैं, इतना हमारे लिए बोल रहे हैं सर, क्योंकि जो भाई हमारे पास एक बार आता है ना सर, तो कभी भी आपने वीडियो में भी देखा होगा, हमारे से निराश होकर कोई नहीं गया, सभी खुश होकर और ये कहते भी मेरी गारंटी है। अभी एमपी के भाई आए थे, उन्होंने भी बोला था भी किसी को भी इधर से गाय लेनी है, कोई लाना है तो मैं बैठा हूँ। तो ये भी भाई ऐसे ही बोल रहे हैं भी कोई भी प्रॉब्लम हो महाराष्ट्र का, कोई भी कस्टमर आना चाहता है, कहीं का भी आना चाहता है, तो वो भी खुद कह रहे हैं भी मेरी जिम्मेदारी है, आप सद्दाम भाई के पास आओ। क्यों कह रहे हैं सर? क्योंकि काम अच्छा है हमारा काम। अब मैं यही चाहता हूं भी आप एक बार आओ, जैसी गाय लेनी है, बड़ी लेनी है, छोटी लेनी है, आप एक बार आओ, आकर हमारा काम देखो, हमारा बिहार देखो भी कैसे सद्दाम भाई कैसे डीलिंग करते हैं, कैसे कस्टमर के साथ व्यवहार रखते हैं, कैसा वो बहाव है उनका, कैसे काम करते हैं वो, कैसे उनका धंधा है, तब मजा आता है सर। देखो वीडियो बहुत बना रहे हैं, पर कभी भी आपने ये चीज देखा करो सर भी कस्टमर ज्यादा बातें किसके बारे में बोल रहा है, किससे प्यार ज्यादा मिल रहा है, ये चीजों का ध्यान रखो सर, आप कभी जिंदगी में फेल नहीं होंगे, पास ही होंगे। धन्यवाद।